युबा लच्छित गरी मौरी पालन मा सहयोग गर्दा मनग्य आमदानी गर्ण सफल भयका सन। कामर दाम को खोजी मा बिदेश को राप्र ताप मा पुगिर फरकिये का युबा हरुलाई लच्छित गरी पालपा को बेगनास काली गाउपाली काले युबा लच्छित मौरी पालन बेवसाय मा सहयोग गर्दा मनग्य आमदानी गर्ण सफल भयका हुन। युबा हरुले बेवसायक रूप मा मौरी पारन लाई अगाडी बढ़ाय का सन। मौहल ले सरलाई खाना को लागी फाइदा दिनेरे युबा हरुलाई आर्थिक आमदानी पनी बिड़ी गर्ने उधाहरी मौरी पालन सजीलो भयका कार्ण लेगाड़ाई लच्छित मौरी भयका चाले बिदेश बाट फरकी एकात था स्थानिय युबा हरुलाई आर्थिक रूपले सबल र सच्छम बनावने उधेश सेले गाउपाली काले बरांगदी चाप पानी खानी चाप लाई बेबसाईक मौरी पालन को पोकेट छेत्र बनाएको सा बेबसाईक मौरी पालन मा पचास जना भंदा बड़ी युबा हर को शह बागी ता सा मौरी पालन बाच कम लगानी मा बड़ी उत्पादन हुनका साथे एक पटक को लगानी बर्षको आमदानी तथा शहज बजारी करण लेपनी युबा इस्तर्फ आकर्षित भायका हुने प्रधानमंतरिक किर्शी आधुनिकी करण परियोजना समन्नोयमा आधुनिक घार को प्रयोग गरी स्थानिय जात को मौरी पालन बेबसाईक रूपमा अगाडी बड़ेको हो स्थानिय शरकार को 25 लाख, प्रधेश शरकार को 25 लाख गरी, 50 लाख को कारेक्रम संचालन गरियेको गाउपालिका का दच्छ बताउनो हन्चा युबलाई लच्पड्र पाल आधुन खो कारेको बड़ेको हो युबालाई लच्छिती इसता कारेक्रम को दाईरा फराकिलो बनाव देई बैंग तथा बित्तीय सस्ताबाट शर्ब सूलब तरिकाले करजा उपलब्द भाय को खंडमा युबा जनसक्ती को स्रम सोदेश में उपयोग हुन सक्छ युबाको स्रम्र सीब को प्रयोग शोदेश में हुदा मुलुक को आर्थिक बिकास संगे रोजगारी को बलियो ढोका खुलने देखिन छ माउंटेन टेल्वीजन एस्टी का लागी पालपाबाट प्रकास नेपाल को रिपोर्ट झालपा एस क्ज पुल एसना की लागी एस को बनादू की बनास में हु़िक